नमस्कार, स्वागत है आप सभी का TARGET with alok online institute में। मैं गौरव रंजन उम्मीद करता हूं कि बढ़िया होंगे आप सभी और अच्छे से आप सभी पढ़ाई लिखाई संबंधित अपना कार्य भी कर रहे होंगे। मैं आपको भारत का भूगोल पढ़ा रहा हूं और भारत के भूगोल के अंतर्गत आज हमारी जो आपसे बातचीत हो रही है वह हो रही है भारत की झीलों को लेकर। तो आज के सेशन में हम लोग भारत की झीलों को समझेंगे। आज के इस महत्वपूर्ण सेशन में हम लोग समझेंगे भारत की झीलों को। अगर हम भारत की झीलों की बात करते हैं तो सबसे पहले झीलें क्या हैं, तो जल के विशाल क्षेत्र जो चारों ओर से स्थलखंड से घिरे होते हैं, साथ ही साथ यहाँ से कई सारी नदियाँ उद्गमित भी हो सकती हैं और कई सारी नदियाँ यहाँ पर अपना जल गिराती हैं। तो जल ऐसे विशाल क्षेत्र को हम क्या कहते हैं, झीलें कहते हैं। झीलें कई प्रकार की होती हैं, जैसे विवर्तनिकी झील होती है, यानी भूकंप की प्रक्रिया द्वारा जब स्थलखंड में दरार पड़ जाती है और दरारों में पानी एकत्रित हो जाता है तो उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम विवर्तनिकी झील कहते हैं। ज्वालामुखी प्रक्रिया में जब ज्वालामुखी प्रक्रिया होती है तो धरातल पर एक विशाल छिद्र का निर्माण हो जाता है जिसे हम कहते हैं क्रेटर। तो कई सारी झीलें क्रेटर झील के उदाहरण भी हो जाती हैं, अर्थात झीलें क्रेटर प्रकार की होती हैं या एक झीलों का प्रकार हो गया क्रेटर झील या ज्वालामुखी झील। ठीक है, तटीय क्षेत्रों में जो झीलें पाई जा रही हैं उन झीलों को हम लैगून झील कहते हैं। तो कई सारे प्रकार की झीलें होती हैं। हम एक एक से आपको झीलें पढ़ा रहे हैं, जहां पर जो झील आएगी उसकी क्या विशेषता है वहीं पर मेंशन मैं कर दूंगा कि यह किस प्रकार की झील है। ठीक है, आइएगा। तो सबसे ऊपर से अगर हम बात करते हैं यहाँ पर जम्मू कश्मीर में, यहाँ पर आपको तीन महत्वपूर्ण झीलें याद रखनी है। जम्मू कश्मीर के क्षेत्र में यहाँ पर तीन महत्वपूर्ण झीलें हैं। तो पहली झील जो जम्मू कश्मीर के क्षेत्र में है इसका नाम क्या है, तो इस झील का नाम याद रखिएगा, इस झील का नाम है बुलर झील। कौन सी झील है, तो यहाँ पर जम्मू कश्मीर में एक झील याद रखिएगा बुलर झील, ये सबसे महत्वपूर्ण झील है। बुलर झील के बाद दूसरी झील याद रखिएगा, यहाँ पर बुलर झील के बाद दूसरी झील यहाँ पर याद रखनी है आपको डल झील। बुलर झील के बाद जो दूसरी झील आपको याद रखनी है, इस दूसरी झील का नाम क्या है, इस दूसरी झील का नाम है डल झील। कौन सी झील है, डल झील। और तीसरे नंबर पर जो झील है, यहाँ पर रेड कलर से बना देता हूँ मैं, तीसरे नंबर पर जो झील है इस झील का नाम याद रखिएगा, इस झील का नाम है शेषनाग झील। इस झील का नाम क्या है, तो यहाँ पर जो झील है, झील का नाम याद रखिएगा शेषनाग झील। ये तीनों झीलें जो मैंने आपकी स्क्रीन पर अभी तक बनाई हैं, ये तीनों के तीन झीलें जम्मू कश्मीर राज्य में है। ये तीनों झीलें कहाँ पर हैं, तो मैं यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ कि यह तीनों झीलें जो हैं वो कहाँ पर हैं। यह तीनों झीलें जम्मू कश्मीर में हैं। ये तीनों झीलें कहाँ पर हैं, तो यह तीनों झीलें हैं आपके कहाँ पर, जम्मू कश्मीर में। इसमें अगर हम सबसे पहले बात करते हैं बुलर झील की, तो इसके बारे में याद रखिएगा जो बुलर झील है यह भारत की सबसे बड़ी, भारत की सबसे बड़ी, भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी, और मीठे पानी को ही हम क्या कहते हैं? ताजे पानी। मीठे पानी या ताजे पानी की झील है, मीठे पानी या ताजे पानी की झील है। तो भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी या ताजे पानी की झील का नाम पूछा जाए तो आप इसके लिए सही आंसर करेंगे बुलर झील। तो आप इसके लिए सही आंसर क्या करेंगे? तो आप इसके लिए सही आंसर करेंगे बुलर झील। बुलर झील एक ऐसी झील है जो आ, मीठे पानी की झील है, साथ ही साथ यह विवर्तन की प्रक्रिया से निर्मित झील है। अर्थात जम्मू कश्मीर हिमालय के क्षेत्र में भूकंप आने के कारण दरारनुमा आकृति बन गई जहां पर इन झीलों का निर्माण हुआ है। ठीक है, चलेगा। इसके बाद यहाँ देखिएगा, यहाँ पर हिमाचल प्रदेश राज्य है और हिमाचल प्रदेश में एक झील याद रखिएगा, एचपी से हिमाचल प्रदेश याद रख लेना। हिमाचल प्रदेश में एक झील है और ये बहुत बाहर बहुत बार पूछी गई है। हिमाचल प्रदेश में जो झील है, इस झील का नाम है रेणुका झील। बहुत बार पूछी गई है ये रेणुका झील। और रेणुका झील की विशेषता क्या है? तो रेणुका झील की विशेषता याद रखना, यह भारत की सबसे छोटी आर्द्रभूमि झील है। जो दलदल झीलें होती हैं उन्हीं को हम आर्द्रभूमि झीलें कहते हैं। तो यह भारत की सबसे छोटी आर्द्रभूमि झील, ठीक है, भारत की सबसे छोटी आर्द्रभूमि झील, भारत की सबसे छोटी, भारत की सबसे छोटी आर्द्रभूमि झील, आर्द्रभूमि झील, ठीक है। तो ये क्या है? ये भारत की सबसे छोटी आर्द्रभूमि झील है। कौन सी? रेणुका झील। उसके बाद यहाँ देखिएगा, यहाँ पर आपका उत्तराखंड का क्षेत्र है, उत्तराखंड यूके, और उत्तराखंड के क्षेत्र में आपको तीन झीलें याद रखनी है। उत्तराखंड के क्षेत्र में आपको तीन झीलें याद रखनी है। यहाँ पर है उत्तराखंड के क्षेत्र में तीन झीलें, ठीक है। तो मैंने मार्क कर दिया है कि कहाँ पर उत्तराखंड में है। अब चूंकि वहाँ पर स्पेस नहीं है तो मैं यहाँ बना देता हूँ। उत्तराखंड की तीन झीलें याद रखिएगा और ये तीनों झीलों के नाम जो है आप आराम से याद रख सकते हैं। देखिएगा, <coughs> भीमताल, भीमताल झील, भीमताल झील, नैनीताल झील, भीमताल, भीमताल के अलावा कौन सी है? नैनीताल है, भीमताल, नैनीताल झील, और कौन सी है? देवताल झील। भीमताल, नैनीताल और देवताल। तो ये तीन झीलें याद रखिएगा, भीमताल, भीमताल, नैनीताल और देवताल झील। ये तीनों झीलें कहाँ पर हैं? तो यह तीनों झीलें याद रखिएगा, यह तीनों झीलें आपकी उत्तराखंड राज्य में है। कहाँ पर है? तो यह तीनों झीलें आपकी उत्तराखंड राज्य में, ठीक है। मैं मानचित्र पर ही इसलिए सभी झीलें बना रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। मैं मानचित्र पर ही सभी झीलें इसलिए बना रहा हूँ ताकि आपको आसानी से क्या आ जाए, आसानी से समझ में आ जाए।
यहाँ देखिएगा, <clears throat> उसके बाद यहाँ से उत्तराखंड राज्य है, यहाँ पर उत्तराखंड हो गया, और उत्तराखंड के बाद उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश में कई सारी झीलें हैं, आप दो बड़ी बड़ी झीलें याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश में आप दो बड़ी बड़ी झीलें याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश में एक झील याद रखिएगा, इस झील का नाम क्या है? इस झील का नाम है फुलहर झील। उत्तर प्रदेश की एक झील का नाम याद रखिएगा, और उत्तर प्रदेश की जो झील एक है इसको याद रखिएगा, फुलहर झील। कौन सी झील है? इस झील का नाम है फुलहर झील, ठीक है। और एक यहाँ पर याद रखिएगा, इस झील का नाम क्या है? यहाँ पर उत्तर प्रदेश में है, जिसका नाम है गोविंद बल्लभ पंत झील। गोविंद बल्लभ गोविंद बल्लभ पंत झील। कौन सी झील है? यहाँ पर जो झील है, इस झील का नाम याद रखिएगा, गोविंद वल्लभ पंत झील। तो एक है फुलर झील, और फुलर झील के साथ साथ जो दूसरी झील है इसका नाम क्या है? इसका नाम है गोविंद वल्लभ पंत झील। इन दोनों की विशेषताएं हैं। अगर हम गोविंद वल्लभ पंत झील की बात करते हैं तो यह उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जनपद में है। उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जनपद में है। उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जनपद में स्थित है। पहली बात तो यह है कि यह उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जनपद में स्थित है। दूसरी बात यह है कि यह भारत की सबसे बड़ी मानव निर्मित झील है। भारत की सबसे बड़ी, भारत की सबसे बड़ी मानव निर्मित झील, सबसे बड़ी मानव निर्मित झील, मानव निर्मित झील, भारत की सबसे बड़ी मानव निर्मित झील। मानव निर्मित को ही हम क्या कहते हैं? मानव निर्मित को ही हम कृत्रिम कहते हैं। तो यह भारत की सबसे बड़ी मानव निर्मित या कृत्रिम झील है। मानव निर्मित या फिर कौन सी? मानव निर्मित या फिर कृत्रिम झील है। भारत की सबसे बड़ी गोविंद बल्लभ पंत झील उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जनपद में है। फुलहर झील की बात करते हैं तो फुलहर झील आपकी कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जनपद में है और यहाँ से एक नदी का उद्गम होता है, जिस नदी का नाम क्या है? गोमती। मैंने अभी क्या बताया था आपको कि झीलें जल के विशाल क्षेत्र होते हैं, यहाँ से कई सारी नदियाँ निकलती भी हैं और कई सारी नदियाँ आकर इसमें अपना जल भी गिराती हैं, है ना। तो याद रखेंगे। तो यहाँ पर फुलहर झील के बारे में मैं लिख देता हूँ, इसको मिटा दूं, मुझे उम्मीद है कि आपने ये बना लिया होगा, या एक काम करता हूँ मैं नीचे लिख देता हूँ, यहाँ पर ऐसे बना देता हूँ, मैं यहाँ पर इस प्रकार से बना देता हूँ। देखो इस प्रकार से बना देता हूँ कि जो फुलहर झील है, फुलहर झील के बारे में आप क्या याद रखेंगे? फुलहर झील के बारे में आप याद रखेंगे कि पहली बात तो कि उत्तर प्रदेश में है, तो उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जनपद में है, पीलीभीत जनपद में है, उत्तर प्रदेश में कहाँ है? पीलीभीत जनपद में है, पहली विशेषता। और दूसरी विशेषता यहाँ पर लिख दे रहा हूं मैं, दूसरी विशेषता यहाँ से गोमती नदी निकलती है। यहाँ से कौन सी नदी? यहाँ से याद रखिएगा, यहाँ से गोमती नदी निकलती है। यहाँ से कौन सी नदी? गोमती नदी निकलती है। यहाँ से एक नदी निकलती है और यहाँ से जो नदी निकलती है इस नदी का नाम है गोमती नदी। कौन सी नदी निकलती है? तो यहाँ से गोमती नदी। देखिएगा मैंने कितनी सारी झीलें बना दी हैं। इसी प्रकार का मानचित्र आपको याद रखना है, क्योंकि मानचित्र पर जो चीज़ें पढ़ाई जाती हैं या मानचित्र <coughs> को जब हम लोग पढ़ते हैं तो सीधी चीज़ें हमारे दिमाग में छप जाती हैं और आसानी रहती है याद करने में भी, और एग्जामिनर इसी प्रकार से क्वेश्चन पूछेगा तो आराम से हम बता सकते हैं। ठीक है, चलिएगा तो आप इसको बना लीजिएगा जल्दी से। मैं आगे बढ़ता हूँ। इतनी झीलें मैंने पढ़ा दी, उत्तर प्रदेश तक आ गए हम। जम्मू कश्मीर से कहाँ पहुँचे? हिमाचल, हिमाचल से उत्तराखंड, और उत्तराखंड से हम कहाँ पहुँच गए? उत्तराखंड से हम पहुँच गए कहाँ पर? उत्तराखंड से उत्तर प्रदेश। अच्छा, यहाँ पर एक बात और याद रखना, देखो इसका नाम क्या है? इसका नाम है गोविंद बल्लभ पंत झील, है ना। इसी को कहीं कहीं पर आपको एक शब्द लिखा मिलेगा, गोविंद बल्लभ पंत जलाशय। गोविंद बल्लभ पंत जी का संबंध उत्तर प्रदेश की राजनीति से, उत्तर प्रदेश के पहले सीएम थे, तो इन्हीं इनके नाम पर ही इस कृत्रिम झील का नाम है। लेकिन आपको सावधानी यह बरतनी है कि एक और जलाशय या एक और झील है जिसका नाम भी इसी आधार पर है, जैसे उसका नाम क्या है? गोविंद सागर जलाशय। अगर आपसे गोविंद सागर जलाशय पूछा जाए तो यह सतलज नदी पर निर्मित है, हिमाचल प्रदेश में। तो कंफ्यूज मत होना, हिमाचल मैं यहाँ पर लिख देता हूँ नोट करके, मैं यहाँ पर नोट करके लिख देता हूँ कि गोविंद सागर जलाशय, ये गोविंद बल्लभ पंत है देखो, और इसका नाम क्या है? इसका नाम है गोविंद सागर जलाशय, गोविंद सागर जलाशय, गोविंद सागर जलाशय, गोविंद सागर जलाशय हिमाचल प्रदेश में सतलज नदी पर निर्मित है। हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में सतलज नदी पर स्थित है, सतलज नदी पर है, सतलज नदी पर है। हिमाचल प्रदेश में किस नदी पर है? हिमाचल प्रदेश में सतलज नदी पर है। नोट याद रखिएगा, ठीक है। चलो अब बना लो और हम आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ो, चलो आगे बढ़ते हैं। एक और मैंने मानचित्र लगाया है, यहाँ पर सिक्किम राज्य है आपका। यहाँ पर एक कौन सा राज्य है? सिक्किम। सिक्किम राज्य में एक झील का नाम याद रखिएगा, चोलामू झील, चोलाहामू झील। इसी को चोलहामू बोलते हैं या चोलामू अकेला बोलते हैं, चोलहामू झील, क्या बोलते हैं? चोलामू झील माँ बना है, चोलामू झील है। और ये चोलामू झील ये कौन सा क्षेत्र है? ये सिक्किम है। इसको आप जान ही रहे हैं कि यहाँ पर कौन सा है, यहाँ पर ये सिक्किम का क्षेत्र है। याद रखना, यह भारत की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील है, चोलामू झील भारत की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील है। तो इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ, सर्वा भारत की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील, भारत की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील, सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील, भारत की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील। इसको याद रखिएगा, यह भारत की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील है, ठीक है। उसके बाद यहाँ देखिएगा, यहाँ पर एक राज्य है और यहाँ पर जो राज्य है इस राज्य का नाम क्या है? इस राज्य का नाम है मणिपुर। <clears throat> कौन सा राज्य है? तो यहाँ पर जो राज्य है इस राज्य का नाम मणिपुर है। और मणिपुर, मणिपुर में बात करें तो मणिपुर में यहाँ पर एक झील है जिसका नाम क्या है? जिसका नाम है लोकटक झील। इस झील का नाम क्या है? इस झील का नाम है लोकटक झील। और लोकटक झील के बारे में याद रखना, लोकटक झील, इसकी दो विशेषताएं याद रखना। पहली विशेषता कि आप जान रहे हैं इस सिक्किम है, अरुणाचल प्रदेश है, असम है, नागालैंड है, मणिपुर है, इस संपूर्ण क्षेत्र को हम उत्तर पूर्वी भारत या पूर्वोत्तर भारत कहते हैं। इस संपूर्ण क्षेत्र को हम उत्तर पूर्वी भारत या पूर्वोत्तर भारत के नाम से जानते हैं। तो जो लोकटक झील है इसके बारे में क्या याद रखेंगे? इसके बारे में याद रखिएगा पूर्वोत्तर भारत की, इसके बारे में क्या याद रखिएगा? पूर्वोत्तर, पूर्वोत्तर भारत की, पूर्वोत्तर भारत की सबसे बड़ी, सबसे बड़ी, पूर्वोत्तर भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील, मीठे पानी की झील, पूर्वोत्तर भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील। तो अगर आपसे पूर्वोत्तर भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील पूछी जाए, लोकटक झील। साथ ही साथ लोकटक झील की एक विशेषता और ही भी है, यह झील जो है, यह झील जो है, इस झील में एक राष्ट्रीय पार्क है हमारा जिसका नाम क्या है? केबुल लामजाओ, वो इसमें तैर रहा है ना। ये आश्चर्य की बात है और इस पर अभी वैज्ञानिक शोध भी हो रहे हैं कि आखिर क्या विशेषता है कि इस झील में पाए जाने वाला राष्ट्रीय पार्क केबुल लामजाओ तैर रहा है। तो यहाँ पर एक बात ये याद रख लेना कि लोकटक झील में विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क है। इसमें तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क है और उसका नाम है केबुल लामजाओ। तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क है इसमें, तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क, तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क है। और यहाँ पर जो तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क है, इस तैरते हुए राष्ट्रीय पार्क का नाम क्या है? केबुल लामजाओ। कौन सा राष्ट्रीय पार्क है? तो यहाँ पर जो राष्ट्रीय पार्क है, इस राष्ट्रीय पार्क का नाम है केबुल लामजाओ। तो तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क केबुल लामजाओ पाया जाता है मणिपुर में, ठीक है। डांसिंग डियर के लिए जाना जाता है, ठीक है। अब ये प्रायद्वीपीय भारत है, यानी यहाँ से अगर देखिएगा पानी का क्षेत्र प्रारंभ होता है तो प्रायद्वीपीय भारत में कई सारी झीलें हैं। इन झीलों को मैं अभी समझाता हूँ आपको, वहाँ पर अभी मैं होल्ड रखता हूँ, यहाँ समझिएगा। महाराष्ट्र के क्षेत्र में यहाँ पर एक झील है, एक झील यहाँ पर महाराष्ट्र के क्षेत्र में है और महाराष्ट्र के क्षेत्र में जो झील है, इस झील का नाम क्या है? इस झील का नाम है लोनार झील। महाराष्ट्र के क्षेत्र में जो झील है, इस झील का नाम है लोनार झील। ये बहुत विवादित झील है। कई सारे लोगों का यह मानना है, कई सारे जो पर्यावरण जो पर्यावरणविद हैं या कई सारे जो भूगोलवेत्ता हैं, वह कहते हैं कि जब उल्कापिंड धरातल पर गिरा, जब उल्कापिंड धरातल पर गिरा तो उल्कापिंड के धरातल पर गिरने के कारण ही इस झील का निर्माण हो गया। उल्कापिंड जब धरातल पर गिरा तो धरातल पर एक गहरा गड्ढा हो गया और उस गड्ढे में जल एकत्रित हो गया, जल भर गया और गड्ढे में जल के एकत्रित होने से ही जिस झील का निर्माण हुआ उस झील का नाम है लोनार झील, लोनार लेक। लेकिन वही वहीं कई सारे विद्वानों का यह भी मत है कि ज्वालामुखी प्रक्रिया में जब लावा बाहर निकलता है तो धरातल पर एक छिद्र का निर्माण होता है। उस छिद्र को बोलते हैं क्रेटर। क्या बोलते हैं? क्रेटर। और क्रेटर के द्वारा निर्मित होने वाली झीलों को क्रेटर झील के नाम से जाना जाता है। तो कई सारे विद्वान इसे क्रेटर झील कहते हैं। तो यह विवाद का विषय है। अब एग्जामिनर जो भी आपसे पूछे, अगर वो पूछे कि भारत की क्रेटर झील का नाम बताइए तब भी लोनार बताएँगे। वह पूछे कि भारत की उल्का पिंड द्वारा निर्मित झील यानी उल्कापात द्वारा निर्मित झील, तब भी लोनार बताएँगे। ठीक है, तो याद रखिएगा कहाँ पर है लोनार झील आपकी, तो यह महाराष्ट्र के क्षेत्र में है। लोनार झील आपकी कहाँ पर है, तो याद रखेंगे यह महाराष्ट्र में है। और लोनार झील उल्का पिंड द्वारा, या तो इसे आप कहिएगा उल्कापात झील, यानी इसका निर्माण उल्का पिंड के गिरने से हुआ है, या फिर आप इसे कहिएगा कौन सी झील, या फिर आप इसे कहिएगा क्रेटर झील। ठीक है, उल्का पिंड द्वारा निर्मित झील या क्रेटर झील। वर्ष 2020-21 में लॉकडाउन के समय क्या हुआ था, इस झील के रंग में परिवर्तन हो गया। इस झील का पानी पिंक कलर का हो गया था, गुलाबी कलर का हो गया था, इसलिए भी चर्चा में रही है। तो गुलाबी कलर का पानी हो जाने, गुलाबी कलर का या पिंक कलर का पानी किस कारण से हो गया था, ये भी आपसे क्वेश्चन बनेगा, तो आप याद रखिएगा साइनोबैक्टीरिया के कारण। किसके कारण? लोनार झील का जो पानी है, है ना, साइनोबैक्टीरिया, मैं यहां पर लिख देता हूं साइनो, साइनोबैक्टीरिया के कारण, साइनोबैक्टीरिया के कारण, साइनोबैक्टीरिया के कारण, साइनोबैक्टीरिया कारण इसका रंग गुलाबी हो गया था। इसका रंग कैसा हो गया था? इसका रंग गुलाबी हो गया था, गुलाबी हो गया था। इसका रंग कैसा हो गया था? तो इसका रंग गुलाबी हो गया था साइनोबैक्टीरिया के कारण, याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पर आपका राजस्थान राज्य है, यहाँ पर आपका कौन सा राज्य है? यहाँ पर राजस्थान है। और राजस्थान के क्षेत्र में तीन महत्वपूर्ण झीलें हैं जो आपको याद रखनी है। राजस्थान के क्षेत्र में एक झील तो ये मैं आपको, एक झील इसको मैं पहले ही आपको अरावली पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत पढ़ा चुका हूँ, यही सबसे इंपॉर्टेंट है। इस झील का नाम क्या है? तो पहली झील जो आपको याद रखनी है सांभर झील है। कौन सी झील है? तो यहाँ पर एक झील है जिसका नाम क्या है? सांभर झील है, राजस्थान में है, ठीक है। कहाँ पर ये झील है? <coughs> तो यह झील राजस्थान में है, सांभर झील, एक खारे पानी की झील है। उसके अलावा एक झील है राजस्थान में जिसका नाम है राजसमंद। कौन सी झील है? तो एक झील है जिसका नाम याद रखिएगा राजसमंद झील। और राजसमंद के साथ साथ एक याद रखिएगा कौन सी? एक याद रखिएगा डिडीवाना, एक याद रखिएगा कौन सी? डिडीवाना झील। तो राजसमंद झील, सांभर झील और डिडवाना झील, ये तीनों झीलें कहाँ पर हैं? तो यह तीनों झीलें राजस्थान के अंतर्गत आती हैं। और सांभर झील के बारे में याद रखिएगा, यह एक खारे पानी की झील है, साथ ही साथ इसी झील से किसकी प्राप्ति होती है? नमक की प्राप्ति होती है। किसकी प्राप्ति होती है? नमक। अब राजस्थान के थोड़ा सा ऊपर बढ़ेंगे, राजस्थान से थोड़ा सा ऊपर बढ़ेंगे तो पंजाब हरियाणा की बाउंड्री पर आपको एक लेक देखने को मिलती है। पंजाब और हरियाणा की सीमा पर यहाँ पर आपको एक लेक देखने को मिलेगी। पंजाब हरियाणा की सीमा पर जो लेक है, इस लेक का नाम है गुरु आनंद, सॉरी, इस लेक का नाम क्या है? इस लेक का नाम है सूरजताल झील। हालाँकि में सूरजताल झील नहीं है, बल्कि सूरजताल एक तालाब का नाम है, सूरजताल कुंड बोलते हैं उसे, है ना। यह सूरजताल झील के नाम से भी आता है, सूरज कुंड के नाम से भी आता है। यहाँ पर सिख धर्म का प्रसिद्ध मेला लगता है जिसका नाम है गुरु आनंद साहब। तो सीधा सीधा वहां पर स्पेस नहीं है, मैं नीचे लिख देता हूँ। एक झील याद रखनी है आपको, सूरज कुंड झील। एक झील याद रखनी है आपको, और इस झील का नाम क्या है? सूरजकुंड झील। यह कहाँ पर है? सूरजकुंड झील यह पंजाब हरियाणा की सीमा पर स्थित है। कहाँ पर है? पंजाब और पंजाब के साथ साथ हरियाणा। कहाँ पर है? तो यह पंजाब हरियाणा की सीमा पर है, पंजाब हरियाणा की सीमा पर है।
कहाँ पर स्थित है? तो यह स्थित है पंजाब हरियाणा की सीमा पर। कौन सी झील? सूरजकुंड झील। ठीक है, सूरजकुंड झील के जस्ट उत्तर में यानी चंडीगढ़ के क्षेत्र में यहाँ पर एक झील है जिसका नाम मैं यहीं लिख देता हूँ। ये चंडीगढ़ के क्षेत्र में झील आती है, चंडीगढ़ में एक झील है और चंडीगढ़ में जो झील है इस झील का नाम याद रखना है आपको, सुखना झील। बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछी भी गई है, सुखना झील का संबंध कहाँ से है? तो याद रखना सुखना झील का संबंध चंडीगढ़ से है। सुखना झील का संबंध कहाँ पर है? तो सुखना झील आपकी चंडीगढ़ में है। कहाँ पर है? चंडीगढ़। ठीक है, अगर नाम समझ में नहीं आ रहा तो मैं यहाँ लिख देता हूँ, चंडीगढ़ में है सुखना झील। कहाँ पर है? चंडीगढ़ में है सुखना झील, आपकी याद रखिएगा। ठीक है, तो इतनी झीलें और मैंने पढ़ाई हैं। अभी प्रायद्वीपीय भारत की झीलें रह गई हैं। जो प्रायद्वीपीय, अब लिख लीजिएगा जब तक मैं बता रहा हूँ, जो प्रायद्वीपीय भारत में झीलें हैं ये सभी लैगून झीलें हैं। समुद्र के तटवर्ती क्षेत्रों में पाई जाने वाली झीलें लैगून झीलें हैं। यह झीलों का निर्माण कैसे हुआ है? तट के किनारे झीलें हैं, समुद्र का पानी जब तट की ओर आता है तो कुछ जल तट के क्षेत्रों में एकत्रित हो जाता है और कुछ जल यहाँ से वापस लौट जाता है। फिर से तट की ओर पानी आता है तो कुछ जल तट के किनारे एकत्रित हो जाता है और कुछ पानी तट से लौट जाता है। तो ऐसी प्रक्रिया होने के कारण तटीय क्षेत्रों में कुछ झीलों का निर्माण हो गया। इन झीलों को ही लैगून झील के नाम से जानते हैं। इन झीलों को ही किस नाम से जानते हैं? इन झीलों को ही नाम दिया जाता है लैगून झील। क्या नाम दिया गया? तो इन झीलों को नाम दे दिया गया लैगून झील। कौन सी झीलें हैं? तो यह झीलें हैं आपकी लैगून झीलें हैं। कौन सी झीलें हैं? तो एक झील नहीं है बल्कि कई सारी हैं लैगून झीलें। तटीय क्षेत्रों में पाई जाने वाली झीलें लैगून झीलें हैं। यहाँ पर देखिएगा, मैं मानचित्र के माध्यम से आपको समझाने का प्रयास करता हूँ कि कहाँ पर कौन सी झील है और उस झील की क्या विशेषता है। ठीक है, अगर लैगून झील की बात करें तो सबसे पहली लैगून झील यहाँ पर याद रखिएगा, और सबसे पहली लैगून झील जो यहाँ पर है इसका नाम है चिल्का। सबसे पहली लैगून झील यहाँ पर है और इस झील का नाम क्या है? चिल्का। चिल्का झील जो है वो कहाँ पर है? चिल्का झील आपकी उड़ीसा में है। चिल्का झील कहाँ पर है? तो चिल्का झील आपकी उड़ीसा में है। और याद रखिएगा, भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। ठीक है, या मैं इसकी विशेषता अलग लिख दे रहा हूँ, कई सारी विशेषता है। तो चिल्का झील की विशेषता मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ। ठीक है, चिल्का झील की विशेषता मैं यहाँ लिख देता हूँ। चिल्का झील, चिल्का झील की पहली विशेषता, भारत की सबसे बड़ी लैगून झील, भारत की सबसे बड़ी लैगून झील है, सबसे बड़ी लैगून झील।
भारत की सबसे बड़ी लैगून झील, पहली बात तो ये हो गई। दूसरी, भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील, भारत की सबसे बड़ी, भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील, भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील। तो भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील पूछी जाए तो चिल्का है। भारत की पहली, भारत की पहली आर्द्रभूमि झील, भारत की पहली आर्द्रभूमि या नम झील पूछी जाए वो भी चिल्का है। भारत की पहली आर्द्रभूमि झील पूछी जाए वह भी आपकी कौन सी है? चिल्का। और चिल्का झील है कहाँ? तो चिल्का झील उड़ीसा में है, ठीक है। चलो चिल्का के बाद देखिएगा, हाँ चिल्का झील के बाद देखिएगा आंध्र प्रदेश राज्य है यहाँ पर, आंध्र प्रदेश। और आंध्र प्रदेश राज्य में एक झील है आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश राज्य में एक झील है जिसका नाम है पुलिकट झील। आंध्र प्रदेश में जो झील है, इस झील का नाम क्या है? इस झील का नाम है पुलिकट झील, ठीक है। यह भारत की सबसे बड़ी दलदल झील है। भारत में जितनी भी झीलें हैं उनमें सबसे बड़ी दलदल झील अगर पूछी जाए तो पुलिकट है आपकी। उसके बाद आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमा पर, ठीक है, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमा पर यहाँ पर, सॉरी एक मिनट रुक जाएगा, मिस्टेक हो गया। आंध्र प्रदेश में यहाँ पर पुलिकट झील नहीं है, सॉरी, आंध्र प्रदेश में यहाँ पर एक झील है और इस झील का नाम क्या है? कोलेरू झील है। कौन सी झील है? कोलेरू झील है। और कोलेरू झील ही भारत की सबसे बड़ी, भारत की सबसे बड़ी दलदल झील है, भारत की सबसे बड़ी दलदल झील। तो भारत की सबसे बड़ी दलदल झील अगर आपसे पूछी जाए तो कोलेरू बताइएगा। बाई मिस्टेक मुझसे क्या हो गया था, मुझसे पुलिकट लग गई थी, ठीक है। पुलिकट झील जो है वो दो राज्यों की सीमा पर है। यहाँ पर ये आपका आंध्र प्रदेश का क्षेत्र है, यहाँ पर आपका आंध्र प्रदेश का क्षेत्र हो गया, और यहाँ पर आपका कौन सा क्षेत्र हो गया, यहाँ पर आपका टी एन मतलब तमिलनाडु का क्षेत्र हो गया। आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमा पर है जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है पुलिकट झील। कौन सी झील है? इस झील का नाम है पुलिकट झील। पुलिकट झील, पुलिकट झील में एक द्वीप स्थित है और पुलिकट झील में जो द्वीप है इस द्वीप का नाम क्या है? पुलिकट झील में श्री हरिकोटा, श्री हरिकोटा द्वीप स्थित है। कौन सा है? श्री हरिकोटा द्वीप स्थित है।
कौन सा द्वीप है? तो यहाँ पर एक द्वीप स्थित है जिसका नाम है श्री हरिकोटा द्वीप, आंध्र प्रदेश में है। और इसी श्री हरिकोटा द्वीप पर याद रखिएगा आप सभी, इसी श्री हरिकोटा द्वीप पर श्री सतीश धवन, श्री सतीश धवन या केवल सतीश धवन के नाम से आएगा, सतीश धवन अंतरिक्ष प्रक्षेपण केंद्र, सतीश धवन अंतरिक्ष प्रक्षेपण केंद्र, इसरो का यहाँ पर प्रक्षेपण क्षेत्र है श्री सतीश धवन अंतरिक्ष प्रक्षेपण केंद्र। यहाँ से हम अंतरिक्ष में क्या करते हैं, अपने सैटेलाइट भेजते हैं, ठीक है। तो श्री सतीश धवन अंतरिक्ष प्रक्षेपण केंद्र किस द्वीप पर स्थित है? केंद्र स्थित है। किस द्वीप पर स्थित है? तो आप कहेंगे श्री हरिकोटा द्वीप पर स्थित है। किस झील में स्थित है यह श्री हरिकोटा द्वीप? तो आप कहेंगे ये पुलिकट झील में है। और अगर आपसे पूछा जाए कि श्री हरिकोटा द्वीप जो है यह किस राज्य में है, तो आप राज्य का नाम बताएंगे आंध्र प्रदेश राज्य में है। किस राज्य में है? तो राज्य का नाम बता देना भैया, आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर केरल और तमिलनाडु की बाउंड्री पर, यहाँ पर के, सॉरी केरल, केरल में, तमिलनाडु ने केरल में, केरल में यहाँ पर दो झीलें हैं। और केरल में यहाँ पर जो दो झीलें हैं, इन झीलों में एक झील का नाम क्या है? एक झील का नाम है अष्टमुडी। एक झील का नाम क्या है? इस झील का नाम है अष्टमुडी, अष्टमुडी झील। कौन सी झील है? तो यहाँ पर जो झील है, इस झील का नाम है अष्टमुडी झील। और एक झील यहाँ पर है जिसका नाम है बेवनाद झील, वेवनाद, वेवनाद झील। ये दोनों झीलें अष्टमुडी झील और अष्टमुडी झील के साथ साथ बेवनाद झील, अष्टमुडी झील और अष्टमुडी झील के साथ साथ बेवनाद झील, ये दोनों झीलें केरल में हैं। ये दोनों झीलें कहाँ पर हैं? तो याद रखिएगा यह दोनों झीलें केरल में है। पहली बात तो कहाँ पर है? तो यह झीलें केरल में है। और दूसरी बात याद ये रखना है कि केरल में झीलों को एक अन्य नाम से जाना जाता है। केरल में झीलों को, केरल में झीलों को कयाल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कयाल, कयाल कहते हैं। केरल में झीलों को किस नाम से जाना जाता है? तो आप कहेंगे सर केरल में झीलों को एक नाम दिया गया और केरल में झीलों को नाम दे दिया गया कयाल। क्या नाम दे दिया गया? कयाल। कई बार पूछता है कयाल क्या है? तो केरल के तट पर स्थित लैगून झील है, केरल की झीलें हैं। और मैंने आपको क्या बताया, जो ये झीलें हैं सभी लैगून झील के उदाहरण हैं। तो वो आपको फंसाने का प्रयास करेगा एग्जामिनर, पूछेगा कयाल क्या है, तो आप आंसर करेंगे केरल के तट पर स्थित लैगून झीलों को कयाल झीलों के नाम से जाना जाता है, ठीक है। आइएगा यहाँ पर देखिएगा, जो वेमनाद झील है, इस वेमनाद झील में ही भारत का सबसे छोटा एनएच है, एनएच सैंतालीस एक। भारत का सबसे छोटा एनएच, भारत का सबसे छोटा एनएच, सबसे छोटा एनएच एन एच सैतालीस ए निर्मित है। ठीक है, तो एन एच सैंतालीस ए निर्मित कहाँ पर है? बेवनाग झील में। और अगर एन एच सैंतालीस ए पूछा जाए, अगर एन एच सैंतालीस ए पूछा जाए या भारत का जो सबसे छोटा एन एच है अगर ये पूछा जाए तो इसकी लंबाई याद रखना, जो भारत का सबसे छोटा एन एच इसकी लंबाई याद रखना, लंबाई मात्र छः किलोमीटर है। इसकी लंबाई कितनी है? तो लंबाई याद रखना कि सर इसकी लंबाई मात्र कितने किलोमीटर है? मात्र छः किलोमीटर है। यहाँ पर हो जाती हैं भारत की सभी झीलें समाप्त। और यहाँ पर मैं एक क्वेश्चन आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूँ। आपने प्रसिद्ध नौका प्रतियोगिता के बारे में जरूर सुना होगा कि नौका प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ किया जाता है, है ना। तो आपने सुना होगा कि नौका प्रतियोगिता का आयोजन केरल में किया जाता है। तो यह आपका होमवर्क है, आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि नौका प्रतियोगिता केरल की किस झील में की जाती है। नौका प्रतियोगिता का आयोजन केरल की किस झील में किया जाता है, यह आपको मुझे कमेंट करके बताना है। साथ ही साथ यहाँ पर ये झीलों का चैप्टर आपका समाप्त हो गया, छोटा सा चैप्टर था। मैंने सारे पॉइंट कवर किए हैं जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो सकते हैं, जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो सकते हैं, उन सभी पॉइंट को मैंने यहाँ पर समाहित किया है। और निश्चित तौर पर यहीं से आपके एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछेगा, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। तो अच्छे से झीलों को पढ़ के जाना। हर एक एग्जाम में आप कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम, सॉरी, आप कोई भी एग्जाम दें, चाहे वो आप केंद्र स्तर पर दें या राज्य स्तर पर दें, झीलों से संबंधित प्रश्न आपको जरूर देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो आज के क्लास में मैं झीलों तक ही रखता हूँ। ये जो पीडीएफ है यह भी आप तक पहुंच जाएगी, इसके लिए निष्फिक्र रहिएगा। कल वाले सेक्शन में मिलते हैं और फिर से एक नए चैप्टर का प्रारंभ करते हैं। ठीक है, आज यही रखते हैं। Thank you.